Welcome to English Baba channel class 11 Hindi RO book से चैप्टर नंबर 5 है galta loha. आज हम करेंगे इसके question answer, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, कहानी के उस प्रसंग का उल्लेख करें जिसमें किताबों की विद्या और घन चलाने की विद्या का जिक्र आया है। तो ये पूछ रहा है कि कहानी में एक ऐसा प्रसंग आया है जहां पे किताबों की विद्या मतलब जिसको किताब की नॉलेज है, है ना, और घन चलाने की, घन क्या होता है, एक बड़ा सा लोहा, बड़ा सा हथौड़ा होता है जो अक्सर लोहार लोग, जैसा कि आपको इमेज में दिखाई दे रहा है, लोहार कौन होते हैं, जो लोहे का काम करते हैं, वो चोट मारने के लिए एक बड़े से हथौड़े का यूज करते हैं। तो अब हुआ ये था कि कक्षा में एक जो बच्चा था वो लोहार का बेटा था। तो जब मास्टर जी उससे तेरह का पहाड़ा सुनते हैं तो वो तेरह का पहाड़ा सुना नहीं पाता, कई बहुत दिन हो गए थे उसे। तो मास्टर जी उससे ये वाली बात कहते हैं कि भाई तेरे जो दिमाग है ना इसमें लोहा भरा पड़ा है, क्योंकि मास्टर जी को पता था कि ये लोहार का बेटा है तो इसमें विद्या कहाँ से घुसेगी। तो आंसर देखो कैसे लिखेंगे, धनराम के पिता लोहार थे इसलिए वह अपने बेटे धनराम को लोहार बनने की शिक्षा भी देते थे। चिल्ड्रन आपने देखा होगा अगर कोई फादर डॉक्टर है तो कहीं ना कहीं वो अपने बच्चे को डॉक्टरी सिखाता है, है ना। कोई फिटनेस में है, जिम चलाता है तो अपने बच्चे को स्टार्टिंग से ही मतलब बड़ा फिटनेस फ्रीक बनाएगा। उसी तरह से धनराम के पिता लोहार थे तो वो अपने बच्चे को लोहार में जो भी चीजें होती हैं वो सिखाते थे कि किस तरह से घन, घन होता है बड़ा सा हथौड़ा। एक दिन धनराम कक्षा में तेरह का पहाड़ा नहीं सुना पाया, तब मास्टर जी ने यह कहा कि तेरे दिमाग में तो लोहा भरा है। लोहा क्यों? क्योंकि उसके पापा लोहे का काम करते थे, तो तेरे दिमाग में विद्या यानी कि पढ़ाई कहाँ से घुसेगी। तो चिल्ड्रन ये चीज क्लियर है कि जो मास्टर जी हैं कक्षा के वो ये कह देते हैं कि भाई तू और तेरे फादर तो लोहे का काम करते रहते हैं, तेरे दिमाग में ना लोहा भरा है, इसलिए तेरे दिमाग में पढ़ाई कहाँ से घुसेगी, इसीलिए तुझे ये पहाड़ा याद नहीं हो रहा। नेक्स्ट, धनराम मोहन को अपना प्रतिद्वंदी, प्रतिद्वंदी क्या होता है चिल्ड्रन? कंपटीटर। धनराम जो है मोहन को अपना प्रतिद्वंदी क्यों नहीं समझता था? तो आंसर कैसे लिखोगे? धनराम मोहन को अपना प्रतिद्वंदी नहीं समझता था क्योंकि नंबर वन, वह स्वयं को नीची जाति का समझता था। भाई एक तो जो जो धनराम था ना वो नीची जाति का था, तो वो सोचता था यार ये जो मोहन है ये हाई कास्ट का है, ब्राह्मण है, इनसे हमारा क्या मेल। दूसरा, मोहन कक्षा का सबसे होशियार लड़का था, भाई इसलिए भी कंपटीटर नहीं मानता था कि भाई इससे मैं कंपटीशन कैसे करूं, ये तो क्लास का टॉपर है, ये तो क्लास का सबसे होशियार लड़का है। तीसरा, मास्टर जी ने उसे पूरी क्लास का मॉनिटर भी बना रखा था, किसको? मोहन को। तो इसी इन सारी बातों की वजह से जो धनराम है वो मोहन को अपना कंपटीटर नहीं मानता था। और एक और बात है, मास्टर जी को लगता था कि एक दिन मोहन बड़ा आदमी बनेगा और पूरे स्कूल का और उनका भी नाम रोशन करेगा। तो हर बात में जो मोहन था वो धनराम से आगे था, इसीलिए धनराम उसको क्या नहीं समझता था, अपना कंपटीटर नहीं मानता था। नेक्स्ट, धनराम को मोहन के किस व्यव-, व्यवहार पर आश्चर्य होता है और क्यों? तो चिल्ड्रन हमने देखा कि धन, जो धनराम है, जो लोहार का काम करता है, वो नीची जाति का था, लो कास्ट का था। वहीं पे जो मोहन था वो हाई कास्ट का था और ब्राह्मण था। तो वो ये बात बहुत पुरानी है, उस टाइम पे हाई कास्ट लो कास्ट इस तरह की बातें चलती थी, हालांकि आज की डेट में ये सब नहीं होता। तो मोहन का उसकी दुकान पे आना, उसके साथ बैठना, बात करना, बड़े होने के बावजूद और हाई कास्ट के होने के बावजूद, एक तो इस बात पे आश्चर्य होता है। दूसरा, जब धनराम लोहे का कुछ काम कर रहा था, उसमें जिसको दिक्कत आ रही थी, तो तभी उसका जो दोस्त है मोहन, वो खड़ा होता है और हाथ में लोहा उठाता है और उसको गर्म करने लगता है और एक गोल गोल सा जो पार्ट बनाना था वो बना देता है। तो ये वाली बात देख के ना जो धनराम है उसको बड़ा आश्चर्य होता है कि बताओ यार, इसने तो कभी लोहार का काम सीखा भी नहीं है और हाई कास्ट का आदमी है और फिर भी ये, ये वाला काम कर रहा है। आंसर देखो, धनराम को मोहन के निम्नलिखित व्यवहार पर आश्चर्य होता है। नंबर वन, मोहन के उच्च जाति होने के बावजूद निम्न जाति के लोहार धनराम के पास बैठना। तो अभी हमने देखा ना इस चित्र में क्या देखा कि भाई वो नीची जाति का था और वो ऊंची जाति का था, लेकिन फिर भी वो उसके पास आके बैठता है। एक तो वो इस बात से आश्चर्यचकित होता है। दूसरा, मोहन का खुद हथौड़ा हाथ में उठाना और लोहे को भट्टी में खुद से गर्म करना। अब ये देखो, ये जो मोहन आया है ये तो जानता ही नहीं है लोहार का काम, ना इसने कभी लोहार का काम किया, लेकिन फिर भी अपने दोस्त की मदद करने के लिए हथौड़े को हाथ में उठा लेता है और खुद लोहे को गर्म करने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहन के लखनऊ आने के बाद के समय को लेखक ने उसके जीवन का एक नया अध्याय क्यों कहा है? होता यह है कि मोहन के पिताजी ये चाहते थे कि मेरा बेटा अच्छा पढ़ लिख के एक बड़ा अफसर बने। तो गांव में ही उसके एक दोस्त थे जो कि लखनऊ में रहते थे। जब वो गांव में आते हैं तो वो उसके अपने साथ लखनऊ ले जाते हैं, ये कह के उसके पापा से मोहन के हम इसको पढ़ाएंगे लिखाएंगे। अब जो बच्चा क्लास में प्रथम आता था, फर्स्ट आता था, जो जिस बच्चे का, जो बच्चे पूरी क्लास का मॉनिटर था, उस बच्चे को जब लखनऊ ले जाया जाता है तो मोहन के पिता के दोस्त उसको एक तरह से घर का नौकर बना देते हैं, उससे घर का काम करवाते हैं, मोहल्ले का काम करवाते हैं और पढ़ाई के नाम पे उसको एक छोटे से ना के बराबर स्कूल में डाल देते हैं। तो इन्हीं बातों की वजह से लेखक ने इस चीज को क्या कहा है, उसके जीवन का एक नया अध्याय कहा है कि जो बच्चा क्लास में टॉपर था, मॉनिटर था, वो आज नौकरों जैसी जिंदगी लखनऊ में बिता रहा था। एक समय पर अपने गांव में जो मोहन पूरी कक्षा का सबसे मेधावी छात्र था, मतलब जो टॉप करता था क्लास में, फर्स्ट आता था, वह मोहन लखनऊ आने के बाद नौकरों जैसी जिंदगी बिता रहा था। अब देख रहे हो उस मोहन का जिंदगी कैसी हो गई, नौकरों जैसी। उसे न केवल घर का बल्कि पूरे मोहल्ले वाले कुछ ना कुछ काम देते रहते थे। ठीक है, इसलिए अब इसलिए के बाद ये जो मैंने रेड रेड लिखा है ये पूरा क्वेश्चन से ही लिखा है। इसलिए लखनऊ आने के बाद के समय को लेखक ने उसके जीवन का एक नया अध्याय कहा है। गाइज अभी तक यार इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया ना तो एक लाइक कर देना। ऐसा वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। मैं तीन तक काउंट करूंगा, रिक्वेस्ट करूंगा आपसे, प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। One two three. I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया। Thank you children.
मास्टर त्रिलोक सिंह के किस कथन को लेखक ने जबान के चाबुक कहा है और क्यों? तो चिल्ड्रन, अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि मास्टर साहब जब उस बच्चे से, लुहार के बेटे से, धनराम से ये पूछते हैं तेरह का पहाड़ा, तो वो सुना नहीं पाता। तो वो उसको ये कह देते हैं यार तेरे दिमाग में तो लोहा लोहा भरा है, तुझे पढ़ाई कहाँ से यार समझ में आएगी। तो यहाँ पे लेखक ये कहना चाहते हैं कि जो चोट हमारे शरीर पर लगती है ना, वो तो दस दिन बाद, बीस दिन बाद, एक महीने बाद, दो महीने बाद ठीक हो जाती है, लेकिन हमारी जबान से निकले हुए जो कड़वे वचन हैं, जैसे मास्टर साहब ने जो बात बोली कितनी गलत बोली एक बच्चे को, देखो ऐसे ये बोलना अच्छी बात थोड़ी है भाई। आप उस बच्चे को समझा सकते हो, है ना, उसको मोटिवेट कर सकते हो, उसको कुछ और टास्क दे सकते हो, तो पूरी भरी क्लास में ये वाली बात कहना तो गलत है। तो लेखक ने इसीलिए उस बात को क्या कहा है, जबान के चाबुक बोला है कि जबान से निकले हुए जो कड़वे वचन है वो हमेशा जिंदगी भर चुभते रहते हैं। तो आंसर देखो कैसे लिखेंगे। जब एक दिन धनराम कक्षा में तेरह का पहाड़ा नहीं सुना पाया, तब मास्टर जी ने यह कहा, तेरे दिमाग में तो लोहा भरा है, पढ़ाई कहाँ से घुसेगी तेरे दिमाग में। लेखक ने इन व्यंग्य वचनों को जुबान के चाबुक कहा है। ठीक है, तो जैसे चमड़े की चाबुक शरीर पर चोट करती है, परंतु जुबान की चाबुक मन पर चोट करती है, यह चोट कभी ठीक नहीं होती। तो चाबुक शायद आपने कभी देखा हो चिल्ड्रन, एक है ना <clears throat> एक बैंत सा होता है, उसमें एक चमड़े का वो लगा रहता है, फीता सा, उसको मारा जाता है। तो वो कह रहे हैं कि जो चोट होती है जो शरीर पर लगने वाली, वो तो कुछ दिनों में ठीक हो जाती है, लेकिन जो जुबान की चोट होती है वो कभी भी ठीक नहीं होती। <coughs> सॉरी। अब यहाँ पे देखो कुछ प्रश्न है, उसमें कुछ पार्ट है। अब ये किसने किससे कहा ये पूछा है। बिरादरी का यही सहारा होता है। एक्चुअली हुआ ये कि जो मोहन के पिताजी हैं वो परेशान थे कि यार मैं अपने बच्चे को कहाँ पढ़ाऊं। तभी गांव में उन एक और ब्राह्मण आदमी थे जो कि बड़े अमीर थे, वो लखनऊ में रहते थे। तो वो कहते हैं हम मोहन को अपने यहाँ ले जाएंगे और पढ़ाएंगे। तो जो मोहन के पिताजी हैं वो खुश हो जाते हैं और वो ये कहते हैं भाई साहब बिरादरी का यही सहारा होता है, है ना, एक कास्ट का। तो ये वाली बात किसने किससे कही, पहला प्रसंग है। यह कथन मोहन के पिता वंशीधर ने अपने एक संपन्न, संपन्न का मतलब होता है रिच, रिश्तेदार से कही थी कि देखो बिरादरी का यही फायदा होता है। और किस प्रसंग में कही गई है ये वाली बात, वंशीधर के मित्र ने कहा कि मोहन को उसके साथ लखनऊ भेज दीजिए, शहर में रहकर मोहन अच्छी तरह पढ़ाई भी कर सकेगा। देख रहे हो, ये आदमी झूठ बोल के यहाँ से बेचारे को ले जाता है, उसके फादर को कह देता है, मोहन के फादर को, कि भाई हम इसको शहर में ले जाएंगे, पढ़ाएंगे लिखाएंगे। किस आशय में कही गई है ये वाली बात? यह कथन रमेश के रमेश के प्रति कृतज्ञता व्यक्त करने के लिए कही गई है कि बिरादरी के लोग ही एक दूसरे के, भाई जब कोई आदमी हमारी हेल्प करता है तो हम उसके लिए ग्रेटफुल फील करते हैं कि नहीं करते? तो ऐसे यहाँ पे मोहन के पिता अपने दोस्त रमेश के लिए कृतज्ञ हैं कि भाई देखो तुम मेरे बच्चे को पढ़ाने के लिए ले जा रहे हो। यह कहानी में यह आशा स्पष्ट हुआ है। भाई वो वादा तो करता है कि मैं इसको पढ़ाऊंगा, पर क्या वो उसको पढ़ाता है? वो तो उसको जिंदगी नौकर जैसी बना देता है। तो ये जो बात है जो वो कह रहे थे वो स्पष्ट नहीं हुई। कहानी में यह आशय स्पष्ट नहीं हुआ। रमेश ने अपने वायदे को पूरा नहीं किया तथा मोहन को घरेलू नौकर बना दिया। भाई वो कह के तो ये कह, लेके गया था कि भाई हम इसको लखनऊ में ले जाएंगे, पढ़ाएंगे लिखाएंगे, कल को आपका बेटा एक बड़ा आदमी बनेगा, लेकिन वहां जाके उससे घर के काम करवाते थे, नौकर जैसी जिंदगी दिलवाते थे। नेक्स्ट, उसकी आंखों में एक सर्जक की चम, चमक थी। कहानी का यह वाक्य बताइए किसके लिए कहा गया है? यह वाक्य मोहन के लिए कहा गया है। जब मोहन ने अपने दोस्त लोहार के घर पे आके लोहार वाला काम करना ही है। किस प्रसंग में कही गई है? मोहन का खुद हथौड़ा हाथ में उठाना और लोहे को भट्टी में खुद गर्म करना। कि मोहन जिसने कभी लोहार का काम नहीं सीखा वो आज खुद हथौड़ा हाथ में उठा लेता है और लोहे को भी भट्टी में गर्म करने लगता है। इस संदर्भ में ये वाली बात कही गई है। यह पात्र विशेष के किन चारित्रिक पहलुओं को उजागर करता। तो जो हमारा विशेष पात्र कौन है इस पूरे पाठ का? मोहन है, जो कि एक ब्राह्मण का पुत्र है। वह जात पात में विश्वास नहीं रखता, मतलब वो हाई कास्ट लो कास्ट में विश्वास नहीं करता रखता और समय आने पर अपने लोहार मित्र की मदद के लिए खुद आगे आ जाता है। चिल्ड्रन, इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखूंगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे। मोहन को पढ़ाई के लिए डैश ले जाएगा, पढ़ाई के लिए उसको कहाँ ले गए थे? दिल्ली ले गए थे, लखनऊ ले गए थे, मुंबई ले गए थे या नन? आप चाहो तो अपने आंसर में ए बी सी या डी लिख देना, मैं समझ जाऊंगा, देखूंगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे कमेंट में। सो आई होप मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.